Hello champions, welcome back to lets score 100। दोस्तों आज हम लोग geography का chapter 6 manufacturing industries करने वाले हैं और ये चैप्टर बहुत ही इजी और इंटरेस्टिंग है और इस चैप्टर को लर्न करने में और समझने में आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी, राइट। और इस ये चैप्टर CBSE BOARD के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी आ, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आज का जो हमारा टॉपिक हम लोग करने वाले हैं आ, इसमें आ, टू मार्कर, थ्री मार्कर और फाइव मार्कर क्वेश्चंस बन सकते हैं, राइट। और आज मैं आपसे manufacturing industries यानी importance of manufacturing industries को लर्न करने की एक ऐसी मजेदार ट्रिक शेयर करूंगा कि आप चुटकी में उसे, मतलब एक मिनट के अंदर आप उसे लर्न कर लेंगे, राइट। तो इसी के साथ आइए शुरू करते हैं। जैसा कि आप लोग स्लाइड में देख पा रहे हैं, manufacturing industries, there are two terms, manufacturing and industries, right. तो टर्म से ही पता चल रहा है कि एक ऐसी इंडस्ट्री जो गुड्स को बनाने का काम करती है, राइट। जैसा कि आप लोग स्लाइड पे देख पा रहे हैं, मैंने आपका बर्थडे सेलिब्रेट करने की पूरी तैयारी कर रखी है, जिसमें आपके स्लाइड पे आप देख सकते हैं सारे गिफ्ट्स आपके लिए ही हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये आपकी, आप में से ज़्यादातर की ये फेवरेट कार होगी फॉर्च्यूनर, जो आपके डैड आपको गिफ्ट करेंगे as a birthday gift. And ये लिवाइस की जीन्स है, रिबॉक की टी शर्ट है, राइट, और ये नाइकी के शूज़ हैं जो आपके फेवरेट शूज़ हैं, राइट। सो बेसिकली इन गुड्स की हेल्प से हम लोग manufacturing industries को समझेंगे। मैंने सोचा कि हरीश को तो मैं जानता नहीं, एक इमेजिनरी नाम है, लेकिन मैं आपको जानता हूं और इसलिए मैंने सोचा कि आ, आपका बर्थडे सेलिब्रेट करके और manufacturing industries को भी समझने की कोशिश करते हैं। तो चलिए देखते हैं। देखिए दोस्तों, जहां तक इस फॉर्च्यूनर यानी ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री की बात है, इस लिवाइस की जीन्स एंड रिबॉक की टी शर्ट की बात है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री हो गया, और ये नाइकी के शूज़ की बात है, these are manufactured by large scale industries, right. और उसके बाद आप देख रहे हैं ये बर्थडे कैप है और ये कैंडल्स है। Birthday caps and candles are manufactured by small industries. उसके बाद दूसरे प्लेस पे आता है ये, ये डिलीशियस लड्डूज हैं जो आपको बहुत पसंद है, और केक्स तो आपको अनडाउटेडली आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद है। तो जो केक्स एंड ये जो लड्डूज होते हैं, these are manufactured by individual manufacturers, आप अपने नेबरहुड में देख सकते हैं, राइट।
ठीक है, तो ये हमारा हो गया लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज के कुछ एग्जांपल्स हो गए, एंड स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज के एग्जांपल्स हो गए, और इंडिविजुअल मैन्युफैक्चरर्स के एग्जांपल्स हो गए, राइट। चलिए अब बर्थडे हमारा हो गया, अब हम आगे बढ़ते हैं और चैप्टर को समझते हैं। तो next slide talks about, next slide talks about manufacturing industries. तो इस पे क्वेश्चन आ सकता है, इस पे वन मार्कर क्वेश्चन भी आ सकता है, टू मार्कर भी क्वेश्चन आ सकता है। वन मार्कर क्वेश्चन आएगा तो सीधा सा आएगा डिफाइन मैन्युफैक्चरिंग। अगर टू मार्कर क्वेश्चन आएगा तो क्या आएगा, डिफाइन मैन्युफैक्चरिंग आएगा तो आपको केवल यही दो लाइन लिखनी है। अगर टू मार्कर क्वेश्चन आएगा तो क्या आएगा, टू मार्कर क्वेश्चंस में आ सकता है explain the term manufacturing with examples, right. आइए देखते हैं कि मैन्युफैक्चरिंग क्या होता है। बेसिकली मैन्युफैक्चरिंग में थ्री टर्म्स हैं। सबसे पहले, सबसे पहला टर्म्स क्या है, production of goods in large quantities. दूसरा टर्म है फ्रॉम रॉ मटेरियल्स, और तीसरा टर्म है more valuable finished products, right. आइए एक बार देखते हैं। तो it talks about manufacturing क्या है। तो basically manufacturing is production of goods in large quantities. ये कीवर्ड्स बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं। अगर एक कीवर्ड्स आपको याद रहेगा ना तो आप डेफिनेशन या कोई भी आंसर अपने आप बना के लिख देंगे। सो, आप लोग कभी भी पूरा आंसर को रटने की कोशिश मत करिए, just pick up the keywords, keywords pick करके आप अपने आप किसी भी डेफिनेशन आंसर को फ्रेम कर लेंगे। तो हमने कीवर्ड क्या पिक किया, गुड्स इन लार्ज क्वांटिटीज। इसलिए मैंने डिफरेंट कलर्स भी यूज करे हैं सो दैट आप लोग फोकस कर पाओ कि हाँ यार ये इंपॉर्टेंट टर्म है, है ना। So production of goods in large quantities after processing from raw materials. Raw materials को प्रोसेस करके ही तो हम फिनिश्ड गुड्स बनाएंगे ना। एंड देन जो रॉ मटेरियल्स को प्रोसेस करके हम क्या बनाते हैं, मोर वैल्यूएबल प्रोडक्ट्स या more valuable finished products, and that is called manufacturing. तो मैन्युफैक्चरिंग की डेफिनेशन बहुत ही आसान है, बट अगर आप में से किसी को मैन्युफैक्चरिंग की डेफिनेशन मतलब लर्न करने में दिक्कत तो नहीं होगी, बट एक फिर भी एक छोटा सा ट्रिक है, अगर हम लोग आइए देख ही लेते हैं। इसको हम ऐसे समझ सकते हैं छोटे से ट्रिक को। एक हमारे बहुत ही अच्छे प्यारे दोस्त हैं, आपके जैसे वो स्टूडेंट ही हैं, उनका नाम है गोला राम। ध्यान दीजिए, उनका नाम है गोला राम, राइट। गोला राम, गोला राम, हम्म, वेट अ मिनट, ये तो मिट ही नहीं रहा है। चलिए फिर से लिख लेते हैं, ध्यान दीजिए आप लोग। गोला राम makes, Golaram makes valuable products, valuable, valuable products, ये हो गया आपका, मान लेते हैं products, valuable products, where G O is for goods, L A is for large quantities, R A is for raw, M, M is for material, R A is for raw, M is for material and makes a helping word है इसलिए मैंने स्मॉल में लिख दिया इसको, मेक्स को आप लोग इग्नोर करिए। So Golaram makes valuable products. तो इस ट्रिक की हेल्प से आप लोग हमेशा हमेशा के लिए याद रख सकते हैं, गोलाराम का नाम काफी हेल्पफुल होगा, है ना। Golaram makes valuable products, right. अब एक बार हम लोग देखते हैं यहाँ पे, अब आप देख सकते हैं यहाँ पे रॉ मटेरियल क्या है, शुगर केन। शुगर केन को रॉ मटेरियल को यूज करके हमने क्या बनाया, शुगर बनाई। रॉ मटेरियल क्या है, वुड। वुड से हमने मोर वैल्यूएबल प्रोडक्ट क्या बनाया, पेपर बना लिया। और ये रॉ मटेरियल रबर है जिसको यूज करके हमने अपनी फॉर्च्यूनर का टायर बनाया, राइट। आई होप आप लोगों को मैन्युफैक्चरिंग क्या होती है ये समझ में आ गया। Now will move to the next slide, and next slide talks about, इसी में अगर वन मार्कर क्वेश्चन आएगा डिफाइन मैन्युफैक्चरिंग तो उतना ही लिखेंगे, बट अगर यही क्वेश्चन होता है एक्सप्लेन मैन्युफैक्चरिंग विद एग्जांपल्स, तो ये कुछ और सपोर्टिंग पॉइंट्स है जो हम लिख सकते हैं। देखिए ये पॉइंट्स, ये तीनों पॉइंट्स अब हम लोग लिखेंगे। People employed in the secondary activities, secondary activities मतलब आप लोग जानते हैं manufacturing industries, right. Manufacture the primary materials, primary materials into finished goods, जैसा कि हम लोगों ने अभी पिछली स्लाइड में देखा, जैसा कि हम लोगों ने अभी इस स्लाइड में देखा कि रॉ मटेरियल, ये हमारा रॉ मटेरियल है, रॉ रॉ मटेरियल्स हमने ये फिनिश्ड गुड्स बनाया, यहाँ पे ये रॉ मटेरियल है इससे फिनिश्ड गुड्स बनाया, और यहाँ पे रबर रॉ मटेरियल है जिससे हम लोगों ने टायर बनाया। तो ये हो गया एग्जाम्पल इसका, राइट। उसके बाद हमारा नेक्स्ट पॉइंट क्या बोलता है, नेक्स्ट पॉइंट बोलता है the workers employed in, example दे रहा है कि मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री का ये एग्जाम्पल है कि कौन कौन से किस किस फील्ड में काम करने वाले लोग fall under manufacturing industry. Any any industry which uses which uses the which uses material from primary industry यानी agriculture and turns it into more valuable product is known as secondary secondary activity बोल लीजिए या मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री बोल लीजिए। तो वही करा कि the workers employed in steel factories, आपको पता है स्टील का यूज करके ढेर सारे सामान बनते हैं। कार या ब्रेवरीज और टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज। अब टेक्सटाइल कैसे बनती है? टेक्सटाइल इंडस्ट्री में कॉटन प्राइमरी प्रोडक्ट है, that is turn into more valuable product. Bakeries, आप लोग समझते हैं इस चीज को, है ना, फॉल इनटू दिस कैटेगरी, ठीक है। तो थर्ड क्या है, the economic, the economic strength of a country is measured by the development of manufacturing industries. बिल्कुल सही बात है। जितने भी डेवलप्ड कंट्रीज हैं, अगर आप लोग देखना चाहे, जितने भी डेवलप्ड कंट्रीज होती हैं आप देखेंगे तो उनके यहाँ एग्रीकल्चर सेक्टर का कंट्रीब्यूशन इकोनॉमी में सबसे कम होता है। सेकेंडरी एक्टिविटी और टर्शरी एक्टिविटी, सेकेंडरी एक्टिविटी और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर और सर्विस सेक्टर का कंट्रीब्यूशन उनकी जीडीपी में यानी उनकी इकोनॉमी में सबसे ज्यादा होता है। आप लोग चाहें तो इंटरनेट पे सर्च कर सकते हैं, राइट। एंड अब देखिए हमारा मैन्युफैक्चरिंग वाला तो पूरा हो गया। अब जो दूसरा इंपॉर्टेंट, अ, क्वेश्चन बनता है इस, अ, आज के जो हम लोग टॉपिक हम लोगों ने पिक किया है वो होता है, वो आता है what is the importance of manufacturing sector. ये तो सीधा सीधा हो गया, लेकिन क्वेश्चन हमेशा सीधा सीधा नहीं आएगा। अच्छा, इस टॉपिक से ना 5 मार्कर भी आ सकता है, 3 मार्कर भी आ सकता है। अगर 5 मार्कर आएगा तो हमें चारों पॉइंट्स, हमें ये सारे 4 पॉइंट्स, हमें ये सारे 4 पॉइंट्स लिखने होंगे, राइट। 3 मार्कर में आएगा सारे 4 पॉइंट्स लिखने होंगे। और एक चीज आप लोगों से शेयर करना चाह रहा हूं, अगर ये 3 मार्कर आएगा तो आपको केवल 60 वर्ड्स लिखने हैं, 60 वर्ड से ज्यादा आप लिखना मत, क्योंकि आपका टाइम दू-, फिर दूसरे क्वेश्चंस का आंसर लिखने में आपका टाइम नहीं बचेगा, आपको टाइम की कमी पड़ जाएगी। तो 3 मार्कर आता है तो 60 वर्ड्स लिखने हैं, लिख देता हूं। अगर 3 मार्कर क्वेश्चन है, 3 मार्कर क्वेश्चन का आंसर आपको केवल 60 वर्ड्स में करना है। और अगर 5 मार्कर क्वेश्चन है तो उसका आंसर आपको 120 वर्ड्स में लिखना है। और अगर टू, टू मार्कर क्वेश्चन आता है तो उसका आंसर आपको 40 वर्ड्स में लिखना है। ये आप लोग याद रखिए, इसको जरूर फॉलो करिए, नहीं तो आपको अदर क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने के लिए टाइम कम पड़ जाएगा, राइट। तो चलिए, अगर ये 5 मार्कर में आएगा तो ये 4 पॉइंट्स हम देंगे और उसकी डिटेलिंग भी देंगे। तो आइए, और इसको लर्न करने की एक बहुत अच्छी ट्रिक भी है, हम लोग उसको भी अभी, आ, पहले एक्सप्लेनेशन समझ लेते हैं, फिर उसके बाद वो ट्रिक भी शेयर करेंगे, है ना। तो देखते हैं, अच्छा क्वेश्चन क्या बन सकते हैं। डायरेक्ट क्वेश्चन तो जैसे मैंने बताया कि आ सकता है कि importance of manufacturing in Indi-, in the economy, in Indian economy, ये हो सकता है। दूसरा क्वेश्चन क्या आ सकता है, दूसरा क्वेश्चन इस पे ये बन सकता है, manufacturing sector is considered the backbone of economic development. तो क्वेश्चन आ सकता है हाउ इज या वाई इज, हाउ नहीं, why is manufacturing sector considered the backbone of Indian economy और एनी इकोनॉमी, राइट। तो इसके मेन पॉइंट्स क्या क्या हैं, क्योंकि देखिए जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है, जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है वो क्या करता है, modernise agriculture and provide jobs.
राइट। अब एग्रीकल्चर को कैसे मॉडर्नाइज कर, इसकी डिटेलिंग बाद में पढ़ेंगे, लेकिन अभी हल्का सा समझ लेते हैं एग्रीकल्चर को कैसे मॉडर्नाइज करता है, टूल्स बना करके। भाई अगर आ, किसान हल बैल से खेत को जोतेगा, यानी अगर ऑक्सन से प्लोइंग करेगा तो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, ट्रैक्टर से विद इन ट्वेंटी ट्वेंटी मिनट्स या हाफ एन आवर में उसी फील्ड की प्लोइंग की जा सकती है, है ना। और अब manufacturing industries में जॉब तो मिलता ही है। Eradication of unemployment and poverty, right. सारी की सारी पॉपुलेशन एग्रीकल्चर में, एग्रीकल्चर में सारी की सारी पॉपुलेशन काम नहीं कर सकती, क्योंकि वहाँ इतने लोगों, इतने ज़्यादा लोगों की जरूरत नहीं। अब तो और नहीं रह गई, आज़ादी के बाद जरूरत थी, क्योंकि आ, उस समय you know agricultural tools बहुत प्रिमिटिव हुआ करते थे। अब तो ट्रैक्टर है, हार्वेस्टर है, मॉडर्न मीन्स ऑफ इरिगेशन भी आ गए हैं, राइट। तो क्या एंड जो manufacturing industry है, it brings down the regional disparity. मान लो कुछ ऐसी एरियाज हैं, जैसे आ, मुझे बड़ी तकलीफ होती है जब लोग यूपी, बिहार, राजस्थान एंड उड़ीसा से लोग दिल्ली और मुंबई जाते हैं काम करने के लिए, it pains me a lot. तो अगर इन स्टेट्स में भी अगर इंडस्ट्रीज लगाई जाएं, हालांकि लगी हुई हैं बट एनफ नहीं है, इसलिए स्पेशली यूपी और बिहार से लोग आ, गुजरात जा, गुजरात जाते हैं, मुंबई जाते हैं और इंडिया के अदर स्टेट्स में जाते हैं, you know in the in search of job, right. तो ये हो गया अपना तीसरा रॉ मटेरियल। अगर हम अगर हम रॉ मटेरियल को फिनिश्ड गुड्स में कन्वर्ट करें और अपनी मैन्युफैक्चरिंग, जो हमारी manufacturing industry है उसको और बढ़ाएं और डाइवर्सिफाई करें, तो क्या हो गया, इससे क्या हो गया, हमारा ट्रेड और कॉमर्स बढ़ेगा, प्लस फॉरेन एक्सचेंज भी हमें आएगा। यानी अगर हम मान लीजिए यूएस को कोई सामान बेचेंगे तो हमें डॉलर मिलेगा, या उस पर्टिकुलर कंट्री जो बायर कंट्री होगी वो हमें अपनी करेंसी में पे करेगी, है ना। इस तरीके से मतलब फॉरेन एक्सचेंज में मोस्टली डॉलर में ही, डॉलर एक मजबूत करेंसी, स्ट्रॉन्ग करेंसी है, मोस्टली जो इंटरनेशनल ट्रेड होता है वो डॉलर में ही होता है मोस्टली, है ना। चलिए now will move to the next slide. अब हम डिटेल में पढ़ते हैं कि, आ, कि इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। ये इंपॉर्टेंस ऑफ मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के चारों पॉइंट्स की डिटेलिंग पढ़ेंगे। दोस्तों अगर आपको समझ में आ रही चीज़ें, मज़ा आ रहा है तो please subscribe the channel. And अगर आपने अगर आपको चैनल का नाम नहीं याद है तो मैं फिर से बता दूं, यह है lets score100. और अगर आपने सब्सक्राइब किया हुआ है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए वीडियो को। चलिए आगे बढ़ते हैं। सो नेक्स्ट स्लाइड पे हम देखते हैं। नेक्स्ट स्लाइड टॉक्स अबाउट, अब आ गया जो हमारे फोर पॉइंट्स हैं इंपॉर्टेंस ऑफ एग्रीकल्चर को, इंपॉर्टेंस ऑफ एग्रीकल्चर को के अब हमसे one by one, one by one explain करते हैं। देखिए पहला पॉइंट क्या था हमारा, हमारा पहला पॉइंट था कि जो एग्री जो हमारा manufacturing industry है वो एग्रीकल्चर को क्या करती है, मॉडर्न बनाती है और जॉब्स का क्रिएशन करती है। यानी manufacturing industry एग्रीकल्चर को मॉडर्न, एग्रीकल्चर का मॉडर्नाइजेशन करती है एंड लोगों को जॉब्स देती है। आइए देखते हैं कैसे, एक बार देख लेते हैं। Manufacturing industries help in modernising agriculture, how. अब ये देखिए, ये भाई साहब पूरे दिन लग जाएंगे इनको, तब भी इस खेत को प्लॉ नहीं कर पाएंगे, इस फील्ड को प्लॉ नहीं कर पाएंगे। लेकिन ये देखिए manufacturing industry ने क्या बनाया, ट्रैक्टर, विद इन ट्वेंटी मिनट्स पूरे खेत को प्लॉ कर लेगा, राइट। दूसरा एग्जाम्पल देखें, देखिए अंकल जी ये सिकल, प्रिमिटिव टूल हम लोगों ने पढ़ा था एग्रीकल्चर वाले चैप्टर में। इस सिकल से वीट की हार्वेस्टिंग कर रहे हैं, दिन भर लग जाएगा, सारे परिवार के लोग मिलकर काम करेंगे तब भी नहीं हो पाएगा। और यहाँ पे रहा manufacturing industry ने क्या बनाया, हार्वेस्टर। ये देखिए लिखा है विशाल, इंडिया का ही है, राइट। <laughs> आप लोग ये मत सोचना कि फॉरेन की आ, मैंने पिक्चर लेके लगा दी, राइट। तो हार्वेस्टर्स यूज हो रहा है मेनली पंजाब और हरियाणा में, यूपी में भी होने लगा है, मतलब मतलब इसका चलन धीरे धीरे बढ़ रहा है, राइट। तो इस तरीके से manufacturing industry by manufacturing tractor and harvester, हालांकि और भी ढेर सारे टूल्स हैं, है ना, इस वजह से manufacturing industry हेल्प कर रही है एग्रीकल्चर के मॉडर्नाइजेशन में। चलिए अब अब जॉब्स कैसे क्रिएट कर रही है manufacturing industry. देखिए मैन्युफ दे मतलब manufacturing industries also reduce the heavy dependence of people on agricultural income. देखिए आप लोग जानते हैं, अगर आप अगर आप रूरल एरिया से हैं तो आपने देखा होगा कि अगर परिवार में दस लोग हैं, दस में से सात लोग या आठ, मतलब more than half number of family, more than half family members agricultural activity में लगे रहते हैं, राइट, जबकि उसका कंट्रीब्यूशन बहुत कम होता है। तो अगर manufacturing industries आएंगी, यानी नए नए फैक्ट्रीज लगेंगी, तो क्या होगा, नई फैक्ट्रीज लगेंगी तो आ, नए more people will be required. तो जो एग्रीकल्चर में लगे हुए हैं, हालांकि उनकी ज़रूरत नहीं है, तब भी लगे हुए हैं क्योंकि उनके पास करने के लिए कुछ और है ही नहीं। इसको डिस्गाइज एम्प्लॉयमेंट बोलते हैं, आप लोग जानते हैं, इकोनॉमिक्स आप लोगों ने पढ़ रखा है, है ना। तो वो लोग कहाँ manufacturing industries में काम कर सकते हैं, कैसे, इसको भी जरा समझते हैं। दे ऑल्सो रिड्यूस द, यानी manufacturing industry also reduce the heavy dependence of people on agricultural income by by providing them jobs in secondary and tertiary sector sector. अब देखिए सेकेंडरी सेक्टर यानी मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर हो गया, राइट, एंड टर्सरी सेक्टर मतलब आप लोग जानते ही हैं, सर्विसेज लाइक बैंकिंग हो गया, इंश्योरेंस हो गया, या टेलीकम्युनिकेशन हो गया, ये सब, है ना। अब इसे समझते हैं कैसे। अब देखिए अगर आज सारे फार्मर ये ये वाला तरीका ज़्यादा से ज़्यादा जो अफोर्ड कर पा रहे हैं इसे छोड़ रहे हैं, क्योंकि उनको पता है बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा है, है ना, और इससे भी बहुत ज़्यादा प्रीशियस टाइम की बचत होती है। कई बार अगर लेबर लगी है, लेबर मैनुअल हार्वेस्टिंग कर रही है, तब तक रेनी सीजन आ जाता है जून में उधर, क्योंकि आप जानते हैं अप्रैल मई में ही वीट की हार्वेस्टिंग होती है, और मैनुअल लेबर को हर से हार्वेस्टिंग कराने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो क्या होता है कि उधर बारिश आ जाती है, नुकसान होता है, है ना, बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है। तो अब धीरे धीरे एक चलन बढ़ बढ़ रहा है, लोगों में एक्सेप्टेंस बढ़ रही है कि भाई टेक्नोलॉजी को, यानी आप और मैं ही टेक्नोलॉजी यूज़ नहीं कर रहे हैं, अब हमारे फार्मर्स भी टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजिकली इंक्लाइंड हो रहे हैं, तो वो भी ज़्यादा से ज़्यादा लोग अब tractors and harvesters and other modern agricultural tools को अपना रहे हैं। तो इससे क्या होगा कि ज़्यादा से ज़्यादा फार्मर्स अगर खरीदेंगे एग्रीकल्चरल टूल्स को तो क्या होगा, हालांकि सारे तो नहीं खरीदेंगे लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा खरीदेंगे क्या होगा, तो क्या होगा, ज़्यादा ट्रैक्टर्स की जरूरत पड़ेगी, यानी और मैन्युफैक्चरिंग जो ट्रैक्टर की कंपनी है उसको और भी numbers of factories you know या जो जितने भी यूनिट्स वो ट्रैक्टर जितने भी यूनिट्स वो ट्रैक्टर के प्रोड्यूस कर रही है एक साल में उसको बढ़ाना पड़ेगा, या जो भी हार्वेस्टर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है जब एक्सेप्टेंस लोगों के बीच में बढ़ेगी तो वो पर्टिकुलर कंपनी और भी हार्वेस्टर्स बनाएगी, तो और लोगों के एम्प्लॉयमेंट मिलेगा, न्यू न्यू डीलरशिप्स खुलेंगी, है ना। तो डीलरशिप क्या हो गया, टर्शरी सेक्टर का एग्जाम्पल हो गया, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो पहला पॉइंट हमारा हो गया। अच्छा, इन इस पे ना, इस पे भी, इस पे भी टू मार्कर, यानी इस पर्टिकुलर टॉपिक जो हमारा पहला टॉपिक, इस पे भी टू मार्कर या थ्री मार्कर क्वेश्चन बन सकता है। कैसे क्वेश्चन इस तरीके से बनेगा, how manufacturing industry, how manufacturing industries help in modernising, how manufacturing industries help in modernising the agriculture and create job. तो टू और थ्री मार्क्स का आएगा, अगर टू मार्क्स आएगा तो फोर्टी वर्ड्स लिख देना आप लोग, और थ्री मार्क्स का आएगा तो सिक्सटी वर्ड्स लिख देना, है ना। तो ये जो चारों इंपॉर्टेंस है एग्रीकल्चर की, इन पे भी टू मार्कर या थ्री मार्कर क्वेश्चन आ सकता है। और अगर फाइव मार्कर आएगा तो चारे आप जो फोर पॉइंट्स हैं इंपॉर्टेंस को सारे आप लिख देना, है ना। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे हम लोग चलते हैं। तो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है दूसरा वाला जो हम लोगों ने पढ़ा था कि अगर कोई कंट्री अगर कोई कंट्री चाहती है कि उसके यहाँ अनएम्प्लॉयमेंट अनएम्प्लॉयमेंट एंड पॉवर्टी हट जाए तो उसको मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पे ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा। तो आज़ादी के तुरंत बाद हमारी हमारी जो नेहरू जी थे उन्होंने इस चीज़ पे ही फोकस किया। और उस समय क्या था कि चूंकि देश आज़ाद ही हुआ था तो आज मतलब उस समय जो जैसे कि उस समय के जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे वो इतना ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट नहीं करना चाह रहे थे, तो गवर्नमेंट ने खुद इनिशिएटिव लिया, राइट, पब्लिक सेक्टर कंपनीज बनाई, है ना। आइए देखते हैं एक बार। देखिए, industrial development is a pre condition, यानी अगर अगर आपको अपने यहां से, यानी अगर हम लोगों को इंडिया से पॉवर्टी और अनएम्प्लॉयमेंट हटाना है तो हमें मैन्युफैक्चरिंग पे ज्यादा से ज्यादा ध्यान देना ही पड़ेगा, राइट। लिखा है industrial development is the pre condition for eradication of unemployment and poverty. आजादी कितने साल बाद भी आज भी अनएम्प्लॉयमेंट भी है और बढ़ती जा रही है, और पॉवर्टी भी है वो भी बढ़ती जा रही है, राइट। हालांकि लोगों की लिविंग स्टैंडर्ड में सुधार हुआ है, राइट, लेकिन जो नंबर ऑफ रिच पीपल जो हो रहे हैं वो कम ही है, गरीबी अब भी है। तो देखते हैं इसके लिए क्या करना पड़ेगा, manufacturing industries लगानी पड़ेंगी। इसीलिए this was the main philosophy behind public sector industries. आज़ादी के बाद जब पब्लिक सेक्टर इंडस्ट्रीज बनाई गई थी, पब्लिक सेक्टर इंडस्ट्री तो ढेर सारी है, एक मैंने एक एग्जांपल पिक किया है ONGC।
right, it is owned by government of India, ताकि लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिल सके, राइट। ओएनजीसी का फुल फॉर्म होता है, हालांकि ये जानने की जरूरत नहीं, फिर भी देख लेते हैं, oil and natural gas corporation limited of India, ONGC। ये भारत ना पब्लिक सेक्टर की कंपनी बोल सकते हैं इसे, है ना। इसके अलावा ताकि लोगों को जॉब मिल सके, इस तरह से सेल खोलेगी, सेल भी है, steel authority of India limited, ताकि लोगों को जॉब मिल सके। और ये जो सेल हुआ या जो हमारा ये ओएनजीसी हुआ, ये इकोनॉमिक डेवलपमेंट में लोग, लोगों को जॉब तो देते हैं, ये गुड्स भी प्रोड्यूस करते हैं। पेट्रोल, बिना पेट्रोल के कहाँ इकोनॉमी चलेगी, पेट्रोल एंड गैस, राइट। चलिए अब एक तो हो गया ये कीवर्ड है, ध्यान रखिए, public sector industries and joint sector ventures. Joint sector, अब जॉइंट सेक्टर में इसका बेस्ट एग्जांपल है मारुति, इसको पहले इस नाम से जानते थे मारुति उद्योग लिमिटेड, अब इसको इस नाम से जानते हैं मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड। अब इसमें देखिए मारुति गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की है और Suzuki corporation, Suzuki motor corporation limited ये जापान की कंपनी है, सुजुकी जापान की कंपनी है और ये इंडिया की कंपनी है, तो दोनों मिला के क्या हो गया, Maruti Suzuki India limited, right. तो ज्वाइंट सेक्टर हो गया, है ना। इसमें क्या होता है कि अब चूंकि मैन्युफैक्चरिंग, आई थिंक मारुति की कार इंडिया में रहने वाला हर व्यक्ति, मोस्ट ऑफ अस लोगों ने चलाया होगा या देखा तो जरूर होगा सभी ने, सड़कों पर आप निकल जाए तो मारुति की गाड़ी ज़्यादा। तो बेसिकली यही फिलॉसफी थी public sector, public sector industries and joint ventures, joint sector ventures India में इमीडिएटली आफ्टर इंडिपेंडेंस इनको प्रमोट किए जाने का यही एक मकसद था कि लोगों को जॉब मिले। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर अगर ग्रो करेगा तो अनएम्प्लॉयमेंट पॉवर्टी अपने आप कम होगी और हो भी रही है, लेकिन एक्चुअली हमारी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रही है, तो वो जिस, जिस स्पीड से हमारी पॉपुलेशन बढ़ रही है उस स्पीड से ना मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री ग्रो नहीं कर पा रही है। आपको तो पता ही है कि now we are we are number one in terms of population, right. ठीक है, चलिए थर्ड देखते हैं। It was also aimed at bringing down regional disparities. ये जो, ये जो पब्लिक सेक्टर इंडस्ट्रीज खोले गए या जॉइंट सेक्टर वेंचर्स खोले गए, उनका मेन मकसद ये भी था कि जो रीजनल डिस्पैरिटीज है, अब जैसे देखो गुजरात में जो व्यक्ति रह रहा है या जो मुंबई में जो व्यक्ति रह रहा है, है ना, यहाँ पे तो ढेर सारी इंडस्ट्रीज हैं, या पुणे में जो व्यक्ति रह रहा है, इन यहाँ रहने वाले लोगों को बाहर जाने की जरूरत नहीं। लेकिन जो बिहार में रह रहा है, यूपी में रह रहा है, राजस्थान में रह रहा है, उड़ीसा में रह रहा है, यानी बीमारू मध्य प्रदेश में रह रहा है, जो बीमारू स्टेट्स हैं इंडिया के, इनको अपना घर छोड़ करके रोजगार के लिए दूसरे सिटीज में जाना ही पड़ता है। और मजाक मजाक में घर वाले, इन स्टेट्स में घर वाले लोग बोलते भी हैं अपने बच्चों को, बेटा पढ़ लो नहीं तो मुंबई और दिल्ली जाना पड़ेगा तुम्हें काम मांगने के लिए, है ना। तो गवर्नमेंट का ये भी एक विजन था कि भाई जो रीजनल डिस्पैरिटी है, जैसे है ना यूपी बिहार में बहुत ज़्यादा यू नो manufacturing units बहुत कम है, यानी इंडस्ट्रीज को, manufacturing industries को वहाँ एस्टेब्लिश किया जाना जरूरी है, सो दैट लोग, हालांकि ये टॉपिक की बात नहीं है but I am just sharing with you guys, है ना। तो ठीक है, तो इस पे अगर टू मार्कर या थ्री मार्कर क्वेश्चन आएगा तो कैसे हो सकता है, इस पे टू मार्कर या थ्री मार्कर क्वेश्चन आएगा तो इस तरीके से हो सकता है, explain why is it, explain या why industrial development is a pre condition for eradication of unemployment and poverty, depending on कि कितने नंबर का है, पॉइंट्स आप लोग कम ज़्यादा कर लेना, है ना। अब देखते हैं एक बार, जैसे इसलिए जैसे आप लोगों ने मारुति, मारुति ये देखिए मारुति की कार इको जो स्कूल वैन है, आप लोग जाते होंगे। अब देखिए O N G C, O N G C में ढेर सारे लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलती है। उसी तरीके से आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ये कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री में ये देखो ये कॉटन है जिसको कि यू नो क्लीन किया जा रहा है, सीड वगैरह निकाल रहे हैं यहाँ पे। उसके बाद जब क्लॉथ, क्लॉथ रेडी हो जाता है तो क्या होता है, जब क्लॉथ रेडी हो जाता है तो विमेन एम्पावरमेंट हो रहा है, विमेन को काम मिल रहा है, सिलाई में विमेन आर गुड, हालांकि मेन आर ऑल्सो गुड, बट हमारे यहाँ मानते हैं कि आ, सिलाई <laughs> विमेन का काम है, which is not, I don't agree with that, है ना। अब देखिए जब more and more farmers will, if more and more farmers you know buy tractor, तो क्या होगा, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री यानी जो ट्रैक्टर मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज हैं वो भी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को यू नो एम्प्लॉयमेंट देंगी, है ना। चलिए now will move to the next slide, and next slide talks about हमारा जो तीसरा था, तीसरा पॉइंट हमारा क्या था, तीसरा पॉइंट हमारा है countries that that transform their raw materials, raw materials into a wide variety of finished goods of higher value. आप लोग जानते हैं, जैसा कि हम लोगों ने definition में पढ़ा था, definition में हम manufacturing की definition में हम लोगों ने क्या पढ़ा था, हम लोगों ने यही तो पढ़ा था कि भाई रॉ मटेरियल को यूज करेंगे और मोर वैल्यूएबल प्रोडक्ट बनाएंगे लार्ज स्केल पे। तो ये पॉइंट भी यही बोल रहा है कि जो कंट्रीज ट्रांसफॉर्म करती हैं अपने रॉ रॉ मटेरियल को a wide variety of finished goods में, तो वो उसका ज़्यादा रेट उनको मिल पाता है। एक एग्जांपल हम लोग चलिए देखते हैं। ये देखिए है, ये हमारा है आयरन ओर, ये हमारा आयरन ओर है, देखिए ये आयरन ओर है। अरे हाँ, इसी आयरन ओर से याद आया कि आप लोगों को आ, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बनाना बताना है कि कौन सा आयरन ओर माइन है which is hundred percent export unit, और वो साउथ इंडिया के कर्नाटका स्टेट में है। चलिए इतना हिंट दे दिया, चलिए आपका होमवर्क हो गया। अब देखिए अगर उसी आयरन ओर को हम एक्सपोर्ट ना करें, उसी से हम स्टील बना लें, और उसी आयरन से देखो ये हाउस, जब हम हम लोग जब हाउस कंस्ट्रक्ट करते हैं तो इसमें इन आयरन रॉड्स का हमें जरूरत पड़ती है, है ना। तो स्टील बना लें या स्टील की बनी हुई मशीन या यूटेंसिल्स बना के उनको मार्केट में बेचो तो और ज़्यादा फायदा होगा।
ये बात आ, काम की है कि नहीं? हाँ, आपसे ही पूछ रहा हूँ। चलिए ठीक है, काम की होगी। अब देखिए, आप लोग जानते हैं कि आ, ये जो हमारे हमारी country fruits and vegetables export करती है, instead of exporting fruits and vegetables, fruits का जैम बना दे या वेजिटेबल्स जैसे टोमेटो का केचप बना के बेचे हम लोग, तो क्या होगा, हमें ज़्यादा वैल्यू मिलेगी, है ना। चलिए, तो इस पे क्या क्वेश्चन, एक दूसरा पॉइंट इसका देख लेते हैं। दूसरा पॉइंट क्या, India's prosperity lies in increasing and diversifying its manufacturing industries as quickly as possible. अब जब manufacturing industries बढ़ेगी, है ना, और उसको डाइवर्सिफाई करना है, यानी हम फ्रूट्स एंड वेजिटेबल से भी चीज़ें बना रहे हैं, आयरन और बेचने की जगह हम क्या करें, आयरन से स्टील बनाएं, स्टील से जितनी भी चीज़ें बन सकती हैं, टूल्स बनाएं, या स्टील से तो यूटेंसिल्स बनाएं, ढेर सारी चीज़ें बन सकती हैं, उनको बना के बेचें तो और भी हमारा फायदा होगा, और उससे पहले लोगों के एम्प्लॉयमेंट मिलेगी, फॉरेन एक्सचेंज आएगा, है ना। इस पे क्वेश्चन ये तो बहुत छोटा है, लेकिन वन मार्कर असर्शन रीजनिंग में बन सकता है, तो आप लोग समझ जाएंगे उसे, है ना। चलिए, हाँ, एक चीज़ आप लोगों से शेयर करना चाह रहा था, ऐसा नहीं है, आ, मोदी जी जब से आए हैं उन्होंने मेक इन इंडिया जो कैंपेन उस पर काफ़ी ध्यान भी दे रहे हैं। आपको जान, आप लोगों को जान के आश्चर्य हो गया और खुशी भी होगी, ये जो क्रेन्स हैं, हमारी कंट्री मलेशिया को क्रेन्स, हमारी कंट्री क्रेन्स बना के मलेशिया को, नेपाल को, बांग्लादेश को बेचती है, यानी इस दिशा में काम, यानी ये वाला देखिए, ये वाला जो पॉइंट कर रहा है ना, ये वाला point, countries that transform their raw materials into wide variety of finished goods. Modi ji ने काम शुरू करवा दिया है, तो ये काम तेजी से चल रहा है। पहले भी था पर बहुत स्लो था, अब मोदी जी एकदम पीछे पड़े हैं कि भाई मेक इन इंडिया, बाहर से कुछ नहीं खरीदना या कम से कम खरीदना, है ना। चलिए अगला point, now next slide talks about, ये हमारा फोर्थ पॉइंट है इंपॉर्टेंस ऑफ एग्रीकल्चर का, है ना। अब देखिए, अगर हम ज़्यादा से ज़्यादा, अगर हम अपने manufacturing industries को डाइवर्सिफाई करेंगे तो अलग अलग सामान आ, हम मैन्युफैक्चर करेंगे। जैसे पहले चौथा पॉइंट पढ़ते हैं फिर समझते हैं। Export of manufactured goods expands trade and commerce. जब गुड्स हमारे यहाँ मैन्युफैक्चर होंगी, हमारे हम लोगों को जितने गुड्स की जरूरत है उतना हम लोगों ने रखा, सरप्लस जो हम उसे एक्सपोर्ट कर देंगे, तो क्या होगा, जब सरप्लस एक्सपोर्ट करेंगे तो क्या आएगा, डॉलर आएगा ऐसे। <laughs> तो one day we will become developed country, right. और क्या देख सकते हैं, export of manufacture goods expands trade and commerce हो गया, and it brings in much needed foreign exchange. अगर हम अमेरिका से या जिस कंट्री से भी हम आ, उसका गुड्स परचेज करते हैं उसको उसी की करेंसी में या मोस्टली डॉलर में पे करना होता है, राइट। ठीक है, अब देखिए हम लोग, हम लोग देखिए, हम लोग टेक्सटाइल एक्सपोर्ट करते हैं, हम लोग मेडिसिन, इस दिशा में काम चल भी रहा है, यानी हम लोग मैन्युफैक्चर गुड्स, बट इसे और स्पीड अप किया जाना जरूरी है क्योंकि हमारी ना पॉपुलेशन इतनी फास्ट बढ़ रही है ना कि जो हम लोग मैन्युफैक्चर करते हैं उसका मेजर पार्ट हम कंज्यूम कर लेते हैं, है ना। हालांकि जन ये पॉपुलेशन वाला चैप्टर नहीं है, बट एक प्रैक्टिकल बात आप लोगों से शेयर कर रहा हूँ कि हमें इस दिशा में भी काम करना होगा, हमें अपनी पॉपुलेशन भी कंटेन करनी पड़ेगी, तब हम और क्विकली ग्रो कर सकते हैं, है ना। क्योंकि जितना आपने मैन्युफैक्चर किया सारा खुद यूज कर लिया तो <laughs> कहाँ से अब हमारी इकॉनमी स्ट्रांग हो पाएगी। अब देखिए हम लोग ज्वेलरी, हम लोग ज्वेलरी भी, हम लोग ज्वेलरी भी एक्सपोर्ट करते हैं। और अब देखिए ये जो मारुति सुजुकी की ये जो कार्स है, चाहे देखिए मारुति सुजुकी की कार, किया की कार, ह्युंडई की कार, ये कार्स इंडिया में मैन्युफैक्चर होती हैं। हम अदर अदर कंट्री को एक्सपोर्ट, हमारे यहाँ ये कार्स केवल मैन्युफैक्चर ही नहीं होती, हम इन कार्स को एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं। मोदी जी का मेक इन इंडिया प्रोग्राम रंग ला रहा है, राइट। चलिए अगला स्लाइड देखते हैं। अगले स्लाइड पे क्या है? अगले स्लाइड पे है हमारा, हम्म, ये बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अभी वो जो ट्रिक मैं आप लोगों से कर रहा था ना कि इंपॉर्टेंस ऑफ manufacturing industry के इंपॉर्टेंस के जो चार पॉइंट्स हैं उनको लर्न करने की ट्रिक अभी शेयर करते हैं, पहले इसे कर लेते हैं। अब क्या करा है, agriculture and industry complementary. Basically जो एग्रीकल्चर है, एग्रीकल्चर आप लोग जानते हैं, और जो manufacturing industry है, दोनों का ना बहुत गहरा नाता है। यानी एग्रीकल्चर और manufacturing industries दोनों एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करती हैं। कैसे? इस पे, इस पे टू मार्कर या थ्री मार्कर क्वेश्चन आ सकता है। टू मार्कर आएगा तो फोर्टी वर्ड्स, थ्री मार्कर आएगा तो सिक्सटी वर्ड्स लिखना है। आइए समझते हैं पहले टॉपिक्स को अच्छे से। How are agriculture and industries complementary to each other. देखिए पहला पॉइंट है agriculture and industry are not exclusive of each other, यानी ये दोनों एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री एक दूसरे से दूर रह करके नहीं रह सकती, दोनों क्लोजली लिंक्ड और रिलेटेड है। कैसे? They means, they means agriculture and MI manufacturing industries move hand in hand, है ना। कैसे? For example the agro industries in India have given a major boost to agriculture by raising its productivity. अब देखिए मैं दोनों समझाता हूं, कहानी के फॉर्म में समझाता हूं, इसे बाद में पढ़ लेंगे। देखिए हम लोग क्या पढ़ रहे हैं कि एग्रीकल्चर है एक तरफ, दूसरी तरफ क्या है manufacturing industry, एक दूसरे की कैसे हेल्प करते हैं, एक दूसरे की ग्रोथ में कैसे हेल्प कर रहे हैं, समझते हैं। अब देखिए एडिबल ऑयल इंडस्ट्री है, एडिबल ऑयल जिससे हम सब्जियां बनाते हैं, एडिबल ऑयल आप लोग जानते हैं, Saffola and Fortune, mustard oil, ये सब है ना, एडिबल ऑयल हो गया, या कॉटन टेक्सटाइल हो गया, या फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री हो गई। फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री के एक एग्जांपल देखिए, पोटैटो होता है, ठीक है, पोटैटो से क्या बनता है, chips, chilli and lemon flavour, आप लोगों का फेवरेट है ये। या शुगर इंडस्ट्री हो गई, शुगर इंडस्ट्री किस पे डिपेंडेंट है? शुगर केन, शुगर केन कहाँ होती है? एग्रीकल्चर से आती है। उसके बाद ये एडिबल ऑयल आप लोगों ने देख लिया, कॉटन टेक्सटाइल। सो बेसिकली अगर इन चार एग्जाम्पल की हेल्प से हम समझें तो जो manufacturing industries है, कॉटन कहाँ जाएगा? कॉटन टेक्सटाइल, टेक्सटाइल इंडस्ट्री में जाएगा। ये food processing industry, raw material क्या है? पोटैटो, कहाँ होती है? एग्रीकल्चर में। और एडिबल ऑयल इंडस्ट्री आप लोग जानते ही हैं, सनफ्लावर हो गया, मस्टर्ड हो गया, ग्राउंड नट हो गया, कोकोनट हो गया, ढेर सारा, है ना। कहाँ से आता है? एग्रीकल्चर से ही आता है। और शुगर इंडस्ट्री आप लोग जानते हैं शुगर केन पे डिपेंडेंट है। तो ये तो मैंने ये समझाया कि इंडस्ट्रीज कैसे एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट हैं। अब इसका दूसरा पहलू हम लोग देखते हैं। चलिए अगली स्लाइड पे चलते हैं, फिर अभी लौट आएंगे क्योंकि वो विजुअल से ज़्यादा समझ में आएगा आप लोगों को। अब देखिए, ये तो मैंने आप लोगों को समझाया कि एग्रीकल्चर कैसे manufacturing industry की हेल्प कर रही है, समझ में आ गया आप लोगों को। अब हम लोग ये देखेंगे कि जो manufacturing industry है वो एग्रीकल्चर, जो एग्रीकल्चर एक्टिविटी है उसको कैसे आसान बना रही है और एफिशिएंट बना रही है और कैसे एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन में वो हेल्प कर रही है। आइए देखते हैं। जैसे कि हम लोगों ने पढ़ा था, अगर हम सिकल से हार्वेस्टिंग करें तो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, उसी तरह बट अगर हार्वेस्टर, हार्वेस्टर किसने बनाया? Manufacturing industry ने बनाया। हार्वेस्टर से ट्वेंटी मिनट्स में कई हेक्टेयर्स ऑफ लैंड की आप पैडी या वीट का हार्वेस्टिंग कर सकते हो, राइट। दूसरा एग्जाम्पल, अगर हम ऑक्सन से प्लॉइंग करें फील्ड की तो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, बहुत टायरिंग प्रोसेस है। लेकिन अगर ट्रैक्टर से करें तो ट्रैक्टर क्या है? ट्रैक्टर क्या है? Tractor is the product of manufacturing industry, right. और भी एग्जाम्पल है, देखिए थ्रेशर है ना। अब देखिए, अब ये जो स्पेड है, इसे फावड़ा बोलते हैं या सिकल है, ये कौन बनाता है? Manufacturing industry बनाती है। उसके बाद ये देखिए पीवीसी पाइप्स या ये जो मोटर है जो ग्राउंड वाटर निकालती है, या जो पाइप है, कौन बनाता है? Manufacturing industry. उसी तरह फर्टिलाइजर कौन बनाता है? Manufacturing industry. तो बेसिकली ये कहानी के माध्यम से आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि जो एग्रीकल्चर है और जो manufacturing industry है एक दूसरे की हेल्प कर रहे हैं, एक दोनों ग्रोथ हो रही है। अगर एग्रीकल्चर सेक्टर ग्रो होगा तो ज्यादा से ज्यादा लोग मॉडर्न टूल्स को परचेज करेंगे, मॉडर्न टूल्स को परचेज करेंगे तो क्या होगा, जो manufacturing industries उसमें बूम आएगा, हमारी इकोनॉमी आगे बढ़ेगी। तो दोनों क्लोजली लिंक्ड हैं। जैसे आप लोग अपने दोस्तों से आ, आ, गले में मतलब कंधे पे कंधा, आ, कंधे पे कंधा मिला के जैसे आप लोग चलते हो, कंधे से कंधा मिला के जैसे आप लोग चलते हो, राइट। तो हम तो ये बोलेंगे कि ये दोनों दोस्त हैं, एग्रीकल्चर और manufacturing industry दोनों बहुत ही गहरे दोस्त हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, नहीं आगे नहीं पीछे बढ़ेंगे, क्यों? क्योंकि हमने पीछे छोड़ा हुआ है। आइए देखते हैं ये जो पीछे हम लोगों ने क्या छोड़ा हुआ है इसे देखते हैं। हम्म, ये हम लोगों ने पढ़ लिया था। अब ये तीसरा They depend on the latter, यानी manufacturing industry depends on agriculture for raw materials. आप लोगों ने समझ लिया, समझाई दिया। Sell their products such as irrigation pump, पीछे हम लोगों ने देखा, फर्टिलाइजर पीछे देखा, इंसेक्टिसाइड पीछे देखा। इंसेक्टिसाइड पेस्टिसाइड नहीं है, बट इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड क्रॉप्स को बचाते हैं, है ना, इंसेक्ट से और पेस्ट से। प्लास्टिक एंड पीवीसी पाइप्स पिछले स्लाइड में हम लोगों ने देख लिया। मशीन्स एंड टूल्स, है ना। इस तरीके से हम लोग देख सकते हैं कि development and competitiveness of manufacturing industry has not only assisted agriculturalists यानी farmers increasing their product but also made production process very efficient. Time बच रहा है, उसी लिमिटेड टाइम में ज़्यादा हम प्रोडक्शन कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमने इसे समझा कि दोनों एक्सक्लूसिव नहीं है, दोनों एक दूसरे पे आ, के कॉम्प्लीमेंट्री हैं। तो इसी पे क्वेश्चन आ सकता है, टू या थ्री मार्कर आएगा, आप लोग समझ ही गए हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ सकते हैं, अब पीछे नहीं बढ़ना। चलिए ये रहा हमारा लास्ट स्लाइड, राइट। और इसमें हम लोग समझने वाले हैं, ये देखिए, in the present day world of globalization our industry needs to be more efficient and competitive. देखिए होता क्या है, इंटरनेशनल मार्केट में दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट रखती हैं। पहला क्वालिटी, क्योंकि ये जो डेवलप्ड कंट्रीज होती हैं, है ना, या चाहे आप हो चाहे मैं, क्वालिटी तो सब अच्छी क्वालिटी तो सबको अच्छी लगती है। तो हमारे यहाँ जो manufacturing industries है उसको जो भी प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर हो रहा है उसको इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का बनाना पड़ेगा, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कंट्रीज हमसे परचेज करें वो चीज़। और जब वो परचेज करेंगे क्या होगा, डॉलर में पैसे की बारिश होगी हम लोगों पे, हमारी इंडियन इकॉनमी आगे बढ़ेगी, आप ग्रो करेंगे, मैं ग्रो करूंगा, हम सब ग्रो करेंगे, राइट। अगला पॉइंट देखते हैं। अभी हमारी जो manufacturing industry है, अब ना, अब तो हम लोग इंपोर्ट कर रहे हैं, जैसे हम लोग देखा कार वगैरह भी हम लोग इंपोर्ट कर रहे हैं, सॉरी एक्सपोर्ट कर रहे हैं, क्रेन्स वगैरह भी हम लोग एक्सपोर्ट कर रहे हैं। तो मेक इन इंडिया प्रोग्राम रंग ला रहा है, है ना। इसको समझ लेते हैं, इस पर क्वेश्चन किसी भी तरीके से आएगा आप लोग कर लोगे, या मैं भी बताता हूं क्या क्वेश्चन बनेगा। Our manufacturing goods must be at par in quality with those of international market, only then we will be able to compete in the international markets. तो इस पर क्वेश्चन यही आ सकता है कि how can, how will we be able to compete in international markets. हमारे सामान, अब देखो चाइना हर जगह छाया हुआ है, इतना चीप कर देते हैं प्रोडक्ट को कि you know लोग क्वालिटी की वजह से चाइना का सामान नहीं खरीदते, चीप होने की वजह से सामान खरीदते हैं, है ना। बट हमें क्वालिटी वाइज भी और प्राइस वाइज भी अच्छा प्रोडक्ट प्रोड्यूस करना पड़ेगा। आइए चलिए वो जो ट्रिक आप लोगों से शेयर नहीं किया था उसे कर लेते हैं। आइए उसी स्लाइड पे चलते हैं। ये रहा हमारा स्लाइड, कौन सा था, ये आ गया, ये हमारा स्लाइड आ गया। ये आप लोग ध्यान दीजिए, देखिए इसकी ट्रिक है, हम we are going to learn importance of manufacturing, और इसकी ट्रिक है, ध्यान से आप लोग देखिए, मैं लिखने जा रहा हूं मॉडर्न। हम लोग क्या करने जा रहे हैं, we are going to learn the importance of manufacturing industries with the help of a trick. और ट्रिक क्या है, ये रही, modern jobs, modern jobs will, modern jobs will, modern jobs will, modern jobs will, यहां देखिए, modern jobs will eradicate unemployment, poverty and reduce regional disparity. ऐसे कर सकते हो आप। देखो मॉडर्न जॉब्स, जहां पे मॉडर्न मतलब मॉडर्नाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर हो गया, जॉब्स मतलब manufacturing industry हमें जॉब देती है, तो क्या बना सकते हैं आप, modern jobs will eradicate unemployment, poverty and reduces regional disparity. तो इसमें ये दो पॉइंट हो गए हमारे, कवर हो गए। अब बचे दो पॉइंट, इन दो पॉइंट को कैसे लर्न कर सकते हैं, इनको हम लर्न कर सकते हैं इस तरीके से, R M, R M, turning R M into F G, F G. अगर हम आर एम को एफ जी में कन्वर्ट करें, यानी रॉ मटेरियल को फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करें, और क्या करें, और क्या करें, I D M करें। ध्यान दीजिए, if we turn R M into F G, R M मतलब रॉ मटेरियल को हम कन्वर्ट करें फिनिश गुड्स में एंड I D M करें, I D M मतलब इंक्रीज करें और डाइवर्सिफाई करें क्या, manufacturing industries को, तो क्या हो जाएगा, it will help us to expand trade and commerce and it will bring forex. Forex means foreign exchange. तो इस ट्रिक से हम लोग लर्न कर सकते हैं, है ना। अ, दोस्तों आज के लिए इतना ही, thank you so much and बहुत ही जल्दी एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ मिलते हैं। Till then bye.